नमस्कार, मैं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के जिले में 11 December को लग रहा रोजगार मेला। smart meter में पैसा रखने पर मिलेगा बैंक जितना ब्याज। स्वास्थ्य विभाग में जल्द होने वाला है प्रमोशन। नई film Kariyatthi को लेकर आ रही है Neetu Chandra Srivastava. राहुल द्रविड़ की कोचिंग के भविष्य को लेकर जय शाह ने किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के जिले में 11 December को लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar के भोजपुर जिले के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में कल यानी कि 11 December को सुबह पाँच बजे से शाम पाँच बजे तक जॉब कैंप का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें बेरोजगार युवाओं को अप्रेंटिस के 500 पदों पर रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। मालूम हो कि यह जॉब कैंप श्रम संसाधन की तरफ से प्रधानमंत्री राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप मेला के तहत आयोजित किया जा रहा। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी इस रोजगार मेले में भाग लेंगे वह आयोजन स्थल पर निबंधन प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज का फोटो, बायोडेटा और सभी पत्र की मूल कॉपी लेकर पहुंचेंगे। बता दें कि यह जॉब कैंप बिल्कुल निःशुल्क है। smart meter में पैसा रखने पर मिलेगा बैंक जितना ब्याज। Bihar में बहुत जल्द ही बिजली उपभोक्ता smart meter से भी कमाई कर सकेंगे। दरअसल स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर में एडवांस पैसा रखने पर बिजली कंपनी की ओर से ब्याज दिए जाएंगे, जो कि बैंक के बचत खाते के अनुसार मिलेगा। मालूम हो कि बहुत जल्द ही कंपनी का यह प्रस्ताव Nitish कैबिनेट में भेजा जाएगा। ऐसे में सरकार से मंजूरी मिलने के बाद नए साल में बिजली कंपनी की यह सुविधा ग्राहकों को देने लगेगी। मालूम हो कि इस बारे में कंपनी के अधिकारियों के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि सेविंग बैंक अकाउंट की तरह ब्याज लेने के लिए 20 किलोवाट में काम कम लोड वाले उपभोक्ताओं को प्रीपेड बिजली मीटर में न्यूनतम दो हजार रुपये रखने होंगे। वहीं अधिकतम राशि की कोई सीमा नहीं है। अगर उपभोक्ता लगातार तीन महीने तक न्यूनतम दो हजार रुपये एडवांस रखेंगे तो उन्हें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से तय बचत खाते पर निश्चित ब्याज दर के आधार पर राशि दी जाएगी। इसके साथ ही अगर उपभोक्ता तीन महीने से अधिक समय तक एडवांस राशि रखेंगे तो उन्हें शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी अधिक ब्याज दिया जाएगा। Nitish को उन राज्यों से आ रहा बुलावा। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार के द्वारा उत्तर प्रदेश और झारखंड में चुनावी रैलियां करने को लेकर सहमति दे दी गई है। ऐसे में इन दोनों ही राज्यों की पार्टी इकाइयां Nitish की रैलियों की तैयारी में जुट गई है। वहीं Nitish कुमार को देश के अन्य राज्यों से भी बुलावा आया है, जिसको देखते हुए आने वाले दिनों में Nitish कुमार राजस्थान, हरियाणा, महाराष्ट्र, गुजरात जैसे राज्यों का भी दौरा कर सकते हैं। इस बारे में JDU के वरिष्ठ नेता केसी त्यागी के द्वारा बीते दिन लाइव हिंदुस्तान से बातचीत करते हुए कहा गया कि Bihar में हुई जाति जनगणना का व्यापक रूप से असर हुआ है। विभिन्न राज्यों के पदाधिकारी के द्वारा बताया गया कि वहां की बड़ी संख्या में लोग चाहते हैं कि Nitish कुमार यहां आकर उन्हें संबोधित करें। इसी क्रम में मुख्यमंत्री अगले महीने उत्तर प्रदेश और झारखंड जाएंगे, जहां कई जनसभा करने का प्लान बनाया गया है। BSSC CGL के लिए 16 December से होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। BSSC यानी कि Bihar कर्मचारी चयन आयोग द्वारा तृतीय स्नातक स्तरीय में दो हज़ार एक सौ पदों को भरने के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया खत्म हो गई है, लेकिन अब आयोग के द्वारा एक और नोटिस जारी किया गया है, जिसके तहत यह बताया गया है कि दो अभ्यर्थी के लिए की गई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 5 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक संपन्न हुई है। लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान यह पाया गया कि कुछ विज्ञप्ति पद रिक्त रह जा रहे हैं। ऐसे में जब इन पदों को भरने के लिए एक बार फिर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अभ्यर्थियों को आमंत्रित किया गया है, जो कि 16 दिसंबर से शुरू किया जाएगा और 19 दिसंबर 2023 तक आयोग के कार्यालय में ही आयोजित किया जाएगा। इस दौरान अभ्यर्थियों को सत्यापित करना होगा कि उनके द्वारा दिए गए सभी डॉक्यूमेंट सही हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दो पालियों में आयोजित की जाएंगी, जिसमें से पहली पाली की शुरुआत सुबह 10 बजे से होगी और दूसरी पाली की शुरुआत दोपहर के 2 बजे से होगी। नई film Kariyatthi लेकर आ रही है Neetu Chandra Srivastava. Bihar की राजधानी पटना के होटल मौर्य में फिल्म की प्रोड्यूसर और, और मशहूर एक्ट्रेस Neetu Chandra Srivastava के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि देशवा, मिथिला मखान और जैक्सन हॉल जैसी बिहारी भाषा के फिल्म बनाने वाली चंपारण टॉकीज एक बार फिर से भोजपुरी भाषा में बनाई गई film Kariyatthi लेकर आ रही है। ऐसे में एक बार फिर से इस फिल्म में बिहारी प्रतिभा को मौका मिलेगा। नीतू चंद्रा कहती है कि वह और उनका भाई नितिन चंद्र पिछले 12 वर्षों से Bihar में फिल्म का निर्माण यहां रोजगार के अवसर को बढ़ाने के लिए कर रहे हैं। यही वजह है कि उनकी फिल्मों में कलाकार, टेक्नीशियन, लोकेशन सब कुछ में Bihar के लोगों को मौका मिलता है। उन्होंने कहा कि हमारा मकसद यह है कि मनोरंजन के क्षेत्र में हमारे प्रदेश का विकास हो और यहाँ फिल्मों का माहौल बने और लोगों को रोजगार मिले। Kariyatthi फिल्म प्योर बिहारी भाषा का शब्द है। स्वास्थ्य विभाग में जल्द होने वाला है प्रमोशन। Bihar सरकार का स्वास्थ्य विभाग सभी संवर्गों में लंबित प्रोन्नति की प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा करने में जुट गया है। बता दें कि इस काम को करने के लिए विभाग की ओर से 13 दिसंबर तक की समय सीमा निर्धारित की गई है। ऐसे में इस समय सीमा के अंदर विभाग की कोशिश है कि निर्धारित तिथि तक मेडिकल कॉलेज में चिकित्सक, शिक्षक संवर्ग, सामान्य स्वास्थ्य सेवा संवर्ग और विशेषज्ञ स्वास्थ्य सेवा संवर्ग के अलावा आयुष के चिकित्सकों की प्रोन्नति की प्रक्रिया सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार पूरी कर दी जाए। इस बारे में मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार स्वास्थ्य निदेशालय में निदेशक और अपर निदेशकों की प्रोन्नति देनी है। वहीं मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में बड़े पैमाने पर प्रोफेसर पदों में चिकित्सक शिक्षकों को प्रोन्नति देनी है। IPS Amit Lodha से Khaki web series को लेकर SVU ने चार घंटे तक की पूछताछ। बीते दिन शनिवार को विशेष निगरानी इकाई के द्वारा पटना के दरोगा रायपाट स्थित स्व के कार्यालय में the Bihar chapter web series में से चर्चा में आए Bihar के IPS Amit Lodha से करीब चार घंटे तक आय से अधिक संपत्ति के स्रोत से जुड़े कई सवाल पूछे गए हैं। इसके साथ ही उनसे वेब सीरीज बनाने के लिए करोड़ों रुपए का इंतजाम करने से संबंधित सवाल भी पूछे गए। साथ ही सरकारी पद के दुरुपयोग से जुड़े कई पहलुओं पर भी सघन पूछताछ की गई है। बता दें कि इस दौरान उनसे कई प्रश्नों के जवाब लिखित में भी लिए गए हैं, जबकि इससे सवालों के मौखिक जवाब लिए गए हैं। हालांकि पूरी पूछताछ के दौरान अमित लोढ़ा के द्वारा अपने ऊपर लगे आरोपों को सीधे से खारिज किया गया और जांच एजेंसी को ही फिर से जांच करने की सलाह दी गई है। मालूम हो कि अमित लोढ़ा अभी स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो में आईजी के पद पर तैनात हैं।
Bihar topper घोटाले के किंग बच्चा राय के ठिकानों से तीन करोड़ से अधिक मिला कैश। केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी द्वारा जब्त जमीन पर कब्जा करके कंस्ट्रक्शन करने वाले टॉपर घोटाले के मुख्य आरोपी बच्चा राय के भगवानपुर स्थित आवास और टीचर ट्रेनिंग कॉलेज स्थित सही तीन ठिकानों पर ईडी की टीम के द्वारा गहनता से सुबह चार बजे तक जांच की गई है, जिसमें तीन करोड़ से अधिक कैश और अवैध कमाई के कई संपत्ति के दस्तावेज भी जब्त किए गए हैं। हालांकि रेड समाप्त होने के बाद ईडी की टीम के द्वारा भी कुछ भी बताने से इनकार कर दिया गया है। मालूम हो कि रेड के दौरान शनिवार की दोपहर ही ईडी की टीम के द्वारा रुपए निकालने वाले मशीन भी मंगवाए गए थे। बता दें कि बहुत जल्द ही जांच एजेंसी ईडी के पटना जोनल ऑफिस के द्वारा इस पर कई बड़े खुलासे किए जा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बच्चा राय के ठिकानों पर यह रेड करीब 22 घंटे तक चली है। पूर्णिया जिले से गिरफ्तार तीन साइबर अपराधियों के मामले में हुए नए नए खुलासे। Bihar के पूर्णिया जिले के एसपी जावेद के द्वारा जिले के जलालगढ़ से गिरफ्तार तीन साइबर अपराधी साकिम सहनवाज और सुशील कुमार के मामले में कई नए खुलासे किए गए हैं। साइबर अपराधियों के पास से पाकिस्तान के आठ अलग अलग नंबरों से व्हाट्सएप कॉलिंग और चैटिंग के मामले सामने आए हैं। वहीं पाकिस्तानी हैंडलर के कहने पर ही नेपाल में इन लोगों के द्वारा खाता खुलवाया गया था और उनके पास कई bank खाते हैं और इन सभी bank खातों में ए, से एक खाते में पाकिस्तान में पचास लाख रुपए भेजे गए थे। इसके अलावा इन लोगों के द्वारा उत्तर प्रदेश के फैजाबाद के कई खातों में रुपए भेजे गए हैं, जिनमें मुख्य तीन bank अकाउंट की जांच पुलिस के द्वारा की जा रही है, जिसमें पिछले एक महीने में करीब पचास लाख रुपए भेजे गए हैं। एसपी के द्वारा भी दी गई जानकारी के अनुसार यह लोग मर्डर जैसे अपराध में शामिल थे और एक साल पहले यह लोग पाकिस्तान के हैंडलर के कनेक्शन में आए। इसके बाद इन्होंने साइबर क्राइम के माध्यम से लोगों के खाते में पैसे उड़ाने शुरू कर दिए। उनके गिरोह में करीब 25 से 30 लोग शामिल हैं। फिलहाल इस मामले की गहनता से जांच जारी है। केला लदे पिकअप से 999 लीटर विदेशी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जाती है। बता दें कि ताजा मामला दाल कोला चेक पोस्ट की है, जहां, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर पिकअप वैन से केले में छिपाकर बंगाल से बेगूसराय लाई जा रही 999 लीटर अंग्रेजी शराब की खेप बरामद की गई है। इसके साथ ही इस दौरान पुलिस के द्वारा ड्राइवर की भी गिरफ्तारी की गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक तारिक महमूद के द्वारा भी दी गई है। उन्होंने बताया कि फिलहाल इस मामले की जांच पुलिस के द्वारा की जा रही। JDU नेता से अपराधियों ने मांगी 20 लाख रुपए की रंगदारी। मोतिहारी में बदमाशों के द्वारा ढाका प्रखंड के गहाई गांव निवासी और JDU श्रम और तकनीकी प्रकोष्ठ जिला अध्यक्ष अमरेंद्र कुमार उर्फ संजय सिंह पटेल के व्हाट्सएप पर फोन करके मैसेज करके 20 लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई है और बहत्तर घंटे में रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दी गई है। ऐसे में इस धमकी को सुनकर नेता का पूरा परिवार दहशत के माहौल में है। हालांकि इसको लेकर JDU नेता के द्वारा ढाका थाना में आवेदन देकर जान माल की सुरक्षा की गुहार लगाई गई है। ऐसे में आवेदन प्राप्त कर ढाका पुलिस के द्वारा कार्रवाई की जा रही।
बता दें कि रंगदारी मांगने वाले व्यक्ति ने अपने आप को सीतामढ़ी का बताया है। वहीं रंगदारी नहीं देने पर रीगा चीनी मिल ओम प्रकाश पटेल हत्याकांड व मिराजगंज विशाल सिंह हत्याकांड के बारे में पता करने की धमकी दी गई है। Sushil Modi ने के के पाठक को लेकर सीएम Nitish पर उठाया सवाल। भाजपा के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish कुमार पर सवाल उठाया गया है। उन्होंने कहा है कि वामपंथी दलों के लोग चेहरा चमकाने के लिए के के पाठक की नीति का विरोध कर रहे हैं, जबकि कई विधायकों ने के के पाठक को हटाने की मांग की है। तो Nitish कुमार ने आज तक उनका उनके पद से क्यों नहीं हटाया? अगर हिम्मत है तो मामले के लोग बंदर घुड़की ना दे और के के पाठक के खिलाफ न होने पर सरकार से समर्थन वापस लेने की घोषणा करे। उन्होंने कहा कि के के पाठक का एक भी आदेश कोर्ट में टिक नहीं पाया। उनके अनेक मामलों में कोर्ट ने अर्थदंड लगाया है। जो शिक्षक गांधी मैदान में के के पाठक के नाम पर ताली बजा रहे थे, अब वही लोग बाप बाप कर रहे हैं, परेशान हैं। ऐसे अधिकारी के को शिक्षा विभाग से Nitish कुमार को हटा देना चाहिए। गाली गलौज करना, दंडित करना और मनमाना आदेश निकालना, यही उनका स्वभाव है। प्रशांत किशोर ने शराबबंदी को लेकर किया दावा। राजनीति के रणनीतिकार प्रशांत किशोर के द्वारा शराबबंदी को लेकर एनसीआरबी 2022 की रिपोर्ट सामने आने के बाद एक बड़ा दावा किया गया है। उन्होंने दरभंगा के बिरौल प्रखंड में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि एक तर्क Nitish कुमार और उनके चमचे देते हैं कि गांधी जी ने ऐसा कहा है और इसलिए ऐसा हमने किया, यह सरासर झूठ है। मैं कैमरे पर डेढ़ साल से चुनौती दे रहा हूं कि Nitish कुमार महात्मा गांधी को अगर समझते हैं या जीवन में पढ़े हैं तो अपनी पूरी सरकार का तंत्र लगाकर मुझे वह एक लाइन दिखा दे जहां गांधी जी ने यह कहा हो कि सरकार को कानून बनाकर शराबबंदी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इससे ज्यादा नुकसानदेह कुछ नहीं हो सकता। सामाजिक और राजनीतिक जीवन में मैं Bihar में एक लौता आदमी हूँ जो कि हर दिन कहता हूं कि शराबबंदी गलत है और इसे हटाना चाहिए। इसका कोई वैधानिक, सामाजिक और ना ही आर्थिक आधार है। दुनिया के किसी देश में ऐसा प्रमाण नहीं है कि शराबबंदी की वजह से किसी भी समाज का सामाजिक और आर्थिक विकास हुआ है। अगर शराबबंदी से ही लोगों का उत्थान होना होता तो अब तक हमारा हो गया होता। आप सबसे पिछड़े हैं लेकिन खुद को सबसे ज्यादा होशियार समझते हैं। भारत में ही दूसरे राज्यों ने क्यों इसे लागू नहीं किया? राहुल द्रविड़ की कोचिंग के भविष्य को लेकर जय शाह ने किया खुलासा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के सचिव जय शाह के द्वारा राहुल द्रविड़ के कोचिंग के भविष्य को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया कि दक्षिण अफ्रीका दौरे से लौटने के बाद राहुल द्रविड़ के साथ बैठकर भारतीय टीम के मुख्य कोच के रूप में उनका उनके कार्यकाल की अवधि के बारे में बात किया जाएगा। उन्होंने कहा कि विश्व कप और दक्षिण अफ्रीका दौरे के बीच का समय इतना कम था कि राहुल द्रविड़ और उनकी टीम को विस्तार की पेशकश के बावजूद कार्यकाल की पुष्टि नहीं की जा सकी। हमने विस्तार दिया है लेकिन हमने अभी तक अनुबंध का अंतिम रूप नहीं दिया है। हमें बिल्कुल भी समय नहीं मिला। मेरी उनके साथ बैठक हुई और हम पारस्परिक रूप से सहमत हुए कि उनके नेतृत्व में कोचिंग जारी रहेगी। उनके दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद हम बैठेंगे और इस पर फैसला करेंगे।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल और डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर में मिल रहा। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये प्रति लीटर कीमत है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखा था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम, धनंजय कुमार, सदुल्ला पल्लवी, मोहम्मद साकिर हुसैन, विवेक मिश्रा, नंद कुमार सिंह, जितेंद्र ठाकुर, राजकिशोर महतो, नौसाद रजा, धीरज कुमार, ऋषिकेश शाह, रमन कुमार, कौशल किशोर, राजा यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Sushil Modi के कहे अनुसार के के पाठक को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पद से हटा दिए जाने पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।